चेनवाब रिवर एक तरका मेजर रिवर है इंडिया और पाकिस्तान के तुरू होने वाला मोस्टली ये जम्मू काश्मीर के तुरू होते हुए पाकिस्तान में अल्टिमेटली इंदस रिवर में मिलता है जाके जेलम रिवर नर्दन इंडियन सब कॉंटिनेंट का पार्ट है जो की फ्लो करता है कश्मीर वैली से और ये ट्रिब्यूट रहे है चेनाब रिवर का इंदस रिवर एक तरस से देखा जाए तो इसका ओरिजिन हिमालाई से है या हिंदू कुछ कहा जाए और इसका दूसतरी तरफ पागिस्तान में इसका फ्लो देखा जाता है हीमोफीलिया हीमोफीलिय क्या होता है कि एक तरक डिसॉडर है ब्लेड से रिलेटर है जिसमें चोट लगने पर ब्लेड फ्लो होने के बाद्जूटिंग नहीं होते है लगाता और बैता जता है इसका वजह यह है कि प्रोटिन जो होती है डिखलाटिंग के लिए रहे Together buttons कहते हैं वह डवलप नहीं होती इसकी वज़े से हिमोफिला कहता है रहे फैक्टर्स होते हैं factor आपमिल्टीन के में ज help करते हैं 1 का some MHC है antie microbial लेस्ट्रेंस क्या होता है एक का माईक्रॉपस यो होते हैं वह एक मेकैनीजम इवाल करते हैं ड्रग्स के एक्स्पोजर के होने के हुजा से इतना इवाल होते हैं कि जो हम ड्रग्स देते हैं किसी ट्रीटमेंट को ठीक होने के लिए उन्हें एफेक्टिवनेस की कम हा जाती है यूँ कहें वो माइक्रोब्स उन ड्रग्स के अगेंज एक तरह का रेसिस्टेंस डवलप कर देती हैं जिनके वज़े से ड्रग्स यूजलेस हो जाती है इसी सीज को ब्रॉडर लेवल पर मल्टी ड्रग रेसिस्टेंस भी कहा जाता है ब्लाक काइट इज़र का मीडम साइजड बर्ड है जो कि इसे डायूरनेल रेप्टर भी कहा जाता है यह वाइडली डिस्ट्रिब्यूटेड है टेम्परेट एन ट्रॉपिकल पार्ट्स आफ यूरेसिया और पार्ट्स आफ आउस्ट्रेलेसिया और ओशेनिया फूड और फॉरागिंग की बाद कहे जाए ब्लाक केट जो है मुस्ट वी ग्लाइडिंग करते हैं दिखा देते हैं वह भी चोरिंग थर्मल्स की साथ इसके वजह से एनर्जी भी कम कंजंप्शन होता है और ग्लाइडिंग जालते तक रहते हैं